तो जैसे कि दोस्तो टाठा की सबसे ज़्यादा सेफ कार और टो सुई लॉज जानते हैं कीमत और फीचर्स के बारे में दोस्तो अभी तक आपने हमारे न्यूस एंड हिंदी चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो ये लाल बटन दवा के चैनल को कर लीजिए जल्दी से सस्क्राइब और साथ में दोस्तो जिनोंने सस्क्राइब कर रखा है और बैल आइकन को नहीं दवा रखा तो साइड में बैल आइकन पे क्लिक कीजिए यहाँ पे आपको तीन आप्शन मिलते हैं सबसे उपर वाले all आप्शन पे क्लिक कर दीजे और चैनल की नॉटिवेशन को on कर लीजिए ताकि आप सबी को हमारी वीडियो की नॉटिवेशन मिल जाए सबसे पहले। दोस्तों देश की बड़ी का निर्माता कमप्टी टाटा मोटर्स ने अपनी प्रीमियम हैच पैक कार ओल्टोस को लॉंच कर दिया है पैट्रोल वर्जन वाली ओल्टोस की एक शोरूम कीमत दोस्तों बारती बजार में मात्र पांच लाक रुपे रखी गई है वही डीजल वीरेंट की बात करें तो दोस्तों इसकी कीमत मात्र छे लाक रुपे रखी गई है ओल्टोस देश की सबसे सुरक्षित हैच पैक कार अभी तक मानी जा रही है क्योंकि क्रेश टेस्ट के अनुसार इसको पांच रेटिंग पूरी मिल गई है टाटा मोटर्स की ये प्रीमियम हैच पैक औल्टोस दोस्तों पहली बार अपने टाटा के नए अलफे प्लैटफॉर्म पर अधारित होई है अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि भारती बजार में ये पूरे चार वेरेंट पे उतारी गई है तो आल्टोस की X मॉडल की शुरुवाती कीमत 5 लाक रुपे रखी गई है वही इसके XZ मॉडल की तरफ जाये तो उसकी कीमत 7 लाक रुपे रखी गई है वही दोस्तों इसके डीजल वेरेंट की तरफ बढ़ते हैं तो उसमें आपको एक मॉडल मिलने वाला है जिसका नाम है XC उसकी कीमत दोस्तों 6 लाक रुपे एक शुरुम रखी गई है वही उसका दूसरा मॉडल आने वाला है XZ जिसकी कीमत 9 लाक रुपे रखी गई है साथ 86 PSP की पावर और 113 Nm के टॉक पर जनरेट कर पाने में शक्षम होगा इसमें आपको 5-speed manually transmission का option देखने को मिलेगा वहीं दोस्तों दूसरी और इसमें आपको diesel engine देखने को मिलता है जो कि 4 slander के साथ 1.5 लीटर का BS6 engine होता है जो कि आपको 19 PSP की पावर और 200 Nm का टॉक परदान कर पाने में शमता रखता है इसमें इंजन वारी कार दोस्तों 5-speed manually और दोस्तों इसके साथ 7-inch के touch screen infotech system के साथ लेस की गई है जिसमें आपको Android, Auto और Apple कार पे दोनों की सुवीदा मिलती है तो दोस्तों ये तो काफी good news है कि Tata ने अपनी Altos को भारती बजान में चार वीरेड में उतार तिया है हम सभी के लिए अगर आप इस कार को book करना चाते हो तो आप Tata की website पे जाके इसके showroom में विजिट करके इस कार को book कर सकते है और दोस्तों बताना चाहूँगा कि EMI option भी आप सभी के लिए उपलब्ध है आखे दोस्तों अपनी राय हमें comment box में जरूर बताईएगा और वीडियो को भीना like करें बिल्किर मत जाईएगा मिलेगा दोस्ता हम आपसे next वीडियो में तरिएगा